सलाम पाकिस्तान, सलाम red news. Red news studio के साथ मैं हूं सना कमर। हमारे तमाम तर नशरियात बराह रास्त देखने के लिए red news YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए। खबरों के सिलसिले का आगाज़ करते हुए आपको बताएं कि फारूक सत्तार ने ज़िमनी इलेक्शन के लिए कागजात नामजदगी जमा करवा दिए। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट MQM Pakistan के रहनुमा फारूक सत्तार ने ज़िमनी इलेक्शन के लिए कराची के हल्का NA 252 में कागजात नामजदगी जमा करा दिए। कागजात नामजदगी जमा कराने के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए फारूक सत्तार का कहना था कि इमरान खान हर जगह से फॉर्म जमा करवाते थे, लेकिन इस दफ़ा कहीं से नहीं करवा रहे। फारूक सत्तार का कहना था कि ये इंतखाबात इस MQM के फॉर्म से लड़ रहे हैं जो सुलझे हुए लोगों का है। ये एक मुख्तलिफ MQM है, इस्लाहात का अमल जारी है, ये माजी से मुख्तलिफ MQM है। फारूक सत्तार ने कहा कि हम हर मज़हब और हर ज़ुबान बोलने वाले शहरियों को MQM में आने की दावत देते हैं। IMF को राज़ी करने की कोशिशें पाकिस्तान ने हिकमत अमली बना ली। पाकिस्तान ने IMF से मुज़ाकरात के लिए स्ट्रेटजी तैयार कर ली। ज़राए के मुताबिक 727 अरब रुपए की वफाकी तरक्याती बजट में कटौती की स्ट्रेटजी तैयार कर ली गई और तरक्याती मनसूबों के लिए फंड्स जारी करने में सुस्त रवी बरकरार रखने का फैसला किया गया। ज़राए का कहना है कि हिकमत अमली के तहत पहले छः माह में सिर्फ एक सौ इक्यावन अरब रुपए खर्च किए गए। ज़राए के मुताबिक तरक्याती बजट में 350 अरब तक कमी हो सकती है, जिससे मुख्तलिफ वजारतों के कई मनसूबे मुतासिर हो सकते हैं, जिनमें सेहत, तालीम, हाउसिंग, खुराक और मौसमियाती तब्दीली से मुतल्लिक मनसूबे शामिल हैं। चौधरी निसार के बेटे तैमूर अली खान भी इलेक्शन के लिए मैदान में आ गए। रावलपिंडी साबिक वफाकी वज़ीर चौधरी निसार के बेटे भी इलेक्शन में हिस्सा लेने के लिए मैदान में आ गए। चौधरी निसार के बेटे तैमूर अली खान ने कौमी असम्बली के हल्का NA 59 Rawalpindi से कागजात जमा कराए हैं। ज़राए का कहना है कि साबिक वफाकी वज़ीर के बेटे तैमूर अली खान आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ेंगे। PTI ने कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर की तब्दीली का मुतालबा कर दिया। इस्लामाबाद PTI ने कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर की तब्दीली का मुतालबा कर दिया। तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी ने लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से PTI के तैंतालीस अरकान असम्बली को डी नोटिफाई करने के फैसले पर हुक्म के बाद रद्द अमल दिया। फवाद चौधरी ने कहा कि स्पीकर थोड़ा सा जमहूरियत का पास रखें और अपोजिशन लीडर तब्दील करने का नोटिफिकेशन जारी करें। हर बात के लिए अदालत जाना कोई अच्छी पार्लिमानी रवायत नहीं।
खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए बात करते हैं केमारी। तो केमारी में जहरीली गैस से हलाकतें, मोचकू थाने में दस मुकदमा दर्ज कर लिए गए। कराची केमारी के अली मोहम्मद गोठ में जहरीली गैस से अठारह अमवात के मामले पर मोचकू थाने में दस मुकदमा दर्ज कर लिए गए। पुलिस के मुताबिक मुकदमात अदालती हुक्म पर जाँ बहक अफराद के वुरसा से राबिता करके दर्ज किए गए। तमाम मुकदमात में जाँ बहक अफराद के वुरसा को मदई बनाया गया। पुलिस के मुताबिक मुकदमात में कत्ल बिल सबब और दीगर दफात शामिल की गईं, जिसमें गैर कानूनी तौर पर कायम फैक्ट्रियों के मालकान को नामजद किया गया। पाक फ़िज़ाइया का दूसरा तैयारा इमदादी सामान लेकर तुर्की के लिए रवाना। पाक फ़िज़ाइया का दूसरा सी वन थर्टी तैयारा इमदादी सामान लेकर तुर्की के लिए रवाना हो गया। हुकूमत पाकिस्तान की हदायत पर पाक फ़िज़ाइया का दूसरा सी वन थर्टी तैयारा पी ए एफ बीस लाहौर से खैमे, कंबल और दीगर अशिया ज़रूरिया लेकर तुर्की के लिए रवाना हो गया। तर्जुमान के मुताबिक पाक फ़िज़ाइया का सी वन थर्टी हरकुलेस तैयारा पाकिस्तान की अवाम की तरफ से ज़लज़ला से मुतासरा तुर्क भाइयों के लिए एक लाख आठ हज़ार छः सौ चौंतीस पाउंड्स इमदादी सामान लेकर रवाना हुआ। तर्जुमान का कहना था कि पाक फ़िज़ाइया फंसे हुए पाकिस्तानी तुलबा को वज़ारत ख़ारजा और तुर्किया में पाकिस्तानी सफारत खाने के तआवुन से वतन वापस लाने की भी हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। बात करेंगे अब महंगाई की, तो मुसद्दिक मलिक का कहना है कि पंद्रह फरवरी से कबल पेट्रोल की कीमत बढ़ने का इम्कान नहीं। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में पेट्रोल पंप मालिकान की जानिब से पेट्रोल पंप्स बंद करने की खबरें सामने आने के बाद वज़ीर ममलिकत बराए पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक का रद्द अमल सामने आया। मुसद्दिक मलिक का कहना है कि मुल्क में बीस दिन से ज़्यादा का पेट्रोल मौजूद है, लोग पेट्रोल ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने की कोशिश कर रहे हैं। पंद्रह फरवरी से पहले पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का कोई इम्कान नहीं। उन्होंने कहा कि जानना चाहूँगा कि पेट्रोल पंप्स पर मसाइल कहाँ आ रहे हैं। ऑयल मार्केटिंग कंपनियों से आज सुबह मीटिंग हुई। मुल्क में बीस रोज़ का पेट्रोल और पच्चीस दिन का डीजल मौजूद है। कोई पेट्रोल पंप वाले महदूद पेट्रोल फ्राहम कर रहे हैं तो निशानदेही होनी चाहिए। I am F के अभी के मुज़ाकरात का पेट्रोल की कीमत से ताल्लुक नहीं, मुल्क में पेट्रोल की कोई कमी नहीं। इंटर बैंक में डॉलर की कदर में कमी देखने में आ रही है, दो सौ छिहत्तर अशारिया अट्ठाईस रुपये रही। बुध के रोज़ कारोबार के आगाज़ पर इंटर बैंक में डॉलर एक रुपया अट्ठाईस पैसे सस्ता होकर दो सौ पचहत्तर रुपया का हो गया। मुल्क में सोने की फ़ी तोला कीमत में यकदम हज़ारों रुपए की कमी। मुल्क में सोने की फ़ी तोला कीमत में चार हज़ार तीन सौ रुपये की बड़ी कमी वाक़ हुई। ओपन मार्केट में डॉलर तीन रुपये सस्ता हो गया।
All Pakistan Gems and Jewellers Association के मुताबिक सोने की फ़ी तोला कीमत तैंतालीस सौ रुपये कम हो गई, जिसके बाद एक तोला सोने का भाव दो लाख रुपए पर आ गया। इसके अलावा दस ग्राम सोने का भाव तीन हज़ार छः सौ छियासी रुपये कम होकर एक लाख इकहत्तर हज़ार चार सौ अड़सठ रुपये है, जबकि आलमी बाज़ार में सोने का भाव एक डॉलर कम होकर एक हज़ार आठ सौ उनसठ डॉलर फ़ी औंस है। बात करेंगे अब बॉलीवुड की, तो बॉलीवुड की खूबरू अदाकारा रवीना टंडन ने अक्षय के साथ हुई मंगनी पर कहा कि अब वो माजी भुला चुकी है। इसी के साथ उन्होंने मंगनी भी फरामोश कर दी। सुपरहिट जोड़ी रवीना टंडन और अक्षय कुमार ने उन्नीस सौ पचानवे में एक दूसरे को डेट करना शुरू किया था। उन्नीस सौ चौरानवे में दोनों की फिल्म मेहरा ने कामयाबी के खूब झंडे गाड़े, जिसके बाद ये जोड़ी हिट हो गई। अब हाल ही में भारतीय न्यूज़ एजेंसी से गुफ्तगू में रवीना ने इससे बारे में एक सवाल पूछा गया कि अब भी जब इनका नाम गूगल पर सर्च किया जाता है तो इनके साथ अक्षय का नाम भी आता है। अदाकारा ने कहा, मेहरा की रिलीज के बाद हम हिट जोड़ी थी, अब भी जब हम मिलते हैं तो अच्छे से मिलते हैं, बातें करते हैं, हर कोई अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ जाता है। मैं भी इस मंगनी को भुला चुकी हूँ। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए बात करेंगे स्पोर्ट्स की, तो पाकिस्तान जूनियर सिलेक्शन कमेटी के चेयरमैन और पेशावर ज़ल्मी के बैटिंग कंसल्टेंट कामरान अकमल ने अपने कज़न बाबर आजम के साथ ताल्लुकात पर की जाने वाली कयास आराइयों पर बात की। पाकिस्तान सुपर लीग पीएसएल के आठवें एडिशन के लिए फ्रेंचाइज के पहले प्रैक्टिस सेशन के बाद नेशनल स्टेडियम कराची में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए साबिक क्रिकेटर से सवाल किया गया कि सोशल मीडिया पर लोग ये ख्याल कर रहे हैं कि बाबर की कामयाबी पर आप पर बात नहीं करते, तो क्या आप लोगों में कोई इख्तलाफात हैं, जबकि अभी आप लोग अच्छे से प्रैक्टिस सेशन में हिस्सा ले रहे थे। कामरान अकमल ने टेस्ट क्रिकेट से रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया। खबरों में फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट या डाउनलोड कीजिए हमारी एप्लीकेशन red news एच डी।